नमस्कार किसान मित्रू स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल के इस नए फ्रेस एपिसोड में आज है हम अपने डेरी फार्म पर जी हां सही सुना आपने हमारा एक छोटा सा डेरी फार्म है और आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ हमारी एक देसी नसल की गाई की लाई मिलकिंग मैं आपको बता दू कि हमारी ये गाई ने तीसरे लेक्टेशन में दस दिन पहले ही एक तंगुरस और बहुत ही कुछशूरत बच्छडी को जनम दिया है और ये है हमारा सेड और हम जो बात कर रहे हैं ये है वो देसी नसल की गाउ ताफि खूबसूरत और काफि वडिया आडर कॉलेटी आपको दिखाई दे रही होगी और ये है वो बच्छडी जो दस दिन पहले ही उसने तीसरे लेक्टेशन में इस खूबसूरत और तंदूर बच्डी को जनन दिया है आप देख सकते हो काफी सुंदर तंदूरस्ट और काफी चंचल किसम की बच्डी है और आज हम आपको इसी गाई की लाइव मिल्किंग करके बताएंगे इस गाई के हम दो ही आचल का दूद अभी निकल रहे है दो आचल इस बच्डी के लिए छो करिए तो चलिए शुरू करते हैं तो अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करिए ताके ऐसे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहे और नीचे दिये गए बेल आइकन को प्रेस कर देजिए लेटेस्ट वीडियो के लिए तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो और नीचे दिये कमेंट में जरूर बताए कि आपको यह गए और इसका जो मिल्किंग कैसा लगा तो अभी हम सुरू कर रहे हैं आप देख सकते हैं जो हमने यूज किया है वो डोल का अभी खाली है और यह मिल्किंग अभी हमने स्टार्ट कर दिया है तो वीडियो अगर वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैं इस वीडियो को थोड़ा फास्ट पॉरवर करता हूं आसा है तो आप देख सकते हैं अल्मोस्ट अब मिल्किंग हो गया है और हमारे पास कोई वेइंग स्केल है नहीं तो हम आपको यह जो मिल्क है वो एक पांसो ग्राम की कैन से नाप के दिखाएंगी और यह बच्छडी को अभी छोड़ दिया गया है दो आचल उसको पीने के लिए काफी मन मोहग द्रश्ट दिखाई दे रहा है और आपकी स्क्रीन पे और यह है पांसो ग्राम का कैन जिससे हम आपको यह जो नाप के दिखाएंगे तो चलिए सुरू करते हैं यह एक यह दो यह तीन यह च्यार यह पांच पर यह पूरा भरिये और यह छे साथ आठ यह नो तो दर्शक मित्रो किसान मित्रो आपने देखा के नौ केन यानि की साड़े च्यार लिटर अभी दो आचल का इसका मिल्किंग है तो आसा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक करें शेर करें और सबस्ट्राइक करें लिए दिखें दिए गए कमेंट में चरूर बताए जये ही है